आज हम बात करेंगे आपकी अगर कनाडा से Refusal है तो उसको Visa में कैसे बदला जा सकता है। आज इसी पे मैं सारे टिप्स बताऊंगा आपको इस वीडियो में। ये वीडियो उन स्टूडेंट्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है जिनकी रिफ्यूज़ल्स आ चुकी हैं और अब उनके लिए क्या डायरेक्शंस हैं, उनको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, ये सारा आज की वीडियो में मैं बताऊंगा।
Bells Overseas, the sound of your future.
Hello everyone, मैं कपिल भाटिया bells overseas से। जैसा कि हमारी इस चैनल के थ्रू हमेशा कोशिश रहती है कि हम स्टूडेंट्स को प्रॉपर गाइडेंस देते रहें ताकि वो अपने लाइफ में सही डिसीजन ले सकें। तो आज जो स्टूडेंट्स रिफ्यूज़ हो चुके हैं, सबसे पहले मैं उनको ये बोलता हूँ कि Refusal कोई गुनाह नहीं है। Refusal आ जाती है, कोई कईयों की Refusal तो वैसे ही सॉफ्टवेयर के थ्रू ही आ रही है, जो कि ऑटोमेशन के थ्रू है, उनकी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के थ्रू शिनूक सॉफ्टवेयर लगा हुआ है। तो कोई भी आपको डिसअपॉइंट होने की ज़रूरत नहीं है। बहुत सारे केसेस मैंने पर्सनली देखे हैं जिनकी पहले Refusal आई थी, उसके बाद उसको सेकेंड टाइम Visa ग्रांट हुआ है। और वैसे भी आपको डिसअपॉइंट होने की ज़रूरत नहीं है, पॉजिटिव रहिए। और मैक्सिमम अगर मैं रिकॉर्ड की बात करूँ तो एट Refusal के बाद भी हमने Visa लिया हुआ है, आठ Refusal के बाद भी। तो दो तीन Refusal के बाद तो कई केसेस है जिस जिसमें हमने वीज़ाज लिए हैं, जिसकी दो Refusal, तीन Refusal, उसके बाद हमने वीज़ाज लिए हुए हैं। तो इसलिए डिसअपॉइंट मत होइएगा, पॉजिटिव रहिएगा। अब हम बात करते हैं कि देखिए मेजरली जो फैक्टर्स हैं जिसके कारण वो रिफ्यूज़ करते हैं, एक वो यह था कि अगर आपका ielts में स्कोर कम है या पीटी में स्कोर कम है, इंग्लिश लैंग्वेज एबिलिटी, उसका तो सीधा साधा रास्ता है कि आप अपनी जो भी ielts या पीटी में स्कोर कम है तो उसको इम्प्रूव करके दोबारा लगा सकते हैं फाइल। और वैसे भी मैं 5.5 इन वन मॉड्यूल पे कभी भी नहीं कहता आप फाइल लगाएं। पीटी का भी ऐसा है कि करंटली तो पीटी के ऊपर वीज़ाज आ रहे हैं, बट पीटी का कनाडा में ऐसे ही ऑफ एंड ऑन चलता रहता है। कई बार वो Visa देने लग जाते हैं, कई बार पीटी पे Visa नहीं देते। और जो नए स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने ट्वेल्थ करी है, उनको तो मैं यही सजेस्ट करूँगा कि वो ielts करें, ielts करके सिक्स ईच के बाद ही अपनी फ़ाइल लगाएं। पीटी जिन स्टूडेंट्स को ielts नहीं हो रही, मैं उनको कहता हूँ कि वो फिर पीटी के अपना ट्राई कर सकते हैं, लेकिन पीटी पे भी 55 एंड अबव पे ही फाइल लगाएं और इससे कम पे फाइल ना लगाएं। हालांकि हमारे पास भी ऑप्शन है, एक कॉलेज है जिस जिसमें हमारे पास पब्लिक कॉलेज है और वो 50 not less than 43 पे एक्सेप्ट करता है। अगर आप चाहें तो एडमिशन ज़रूर ले सकते हैं, लेकिन फ़ाइल अगर लगाना चाहते हैं तो उसके बाद आप पीटी इम्प्रूव करके लगाएं, क्योंकि जनवरी इनटेक में आपकी सीट सिक्योर हो जाएगी। और ऐसे ही मैं हमेशा एडवाइस करता हूँ कि पीटी हाई स्कोर पे ही लगाया जाए। अब और जो Refusal हैं फाइनेंशियल्स के कारण आ जाता है कि हमें नहीं लगता कि आपके पास इतना फाइनेंस है या आप आ, कि जो आप कोर्स ले रहे हैं उसमें आपको इतने रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट है। तो उसमें मैं हमेशा सजेस्ट करता हूँ स्टूडेंट्स को, जब भी आप अपनी दोबारा एसओपी बनाइएगा तो उसमें एक फाइनेंशियल मैट्रिक्स का पैरा बनाइए, जिसमें आप अपने पेरेंट्स की, अगर पेरेंट्स नहीं है, कोई मामा चाचा ताया, मान लीजिए अगर किसी के सिंगल पेरेंट है तो उसमें साथ में किसी को ऐड किया जा सकता है। दो जनों की आईटीआर ऐड करके भी दस लाख की कम से कम बना दीजिए आईटीआर। और उसके बाद हाँ, ये जो चीज़ है ये फर्स्ट टाइम ही करनी है आपने, कि आपने शुरू से ही बताना है कि ये वाले हमें स्पॉन्सर करें, दस लाख की कम से कम आप I T R लगाइए। अगर आपकी फर्स्ट टाइम नहीं लगी हुई तो सेकंड टाइम आप लगाइए। उसके बाद कुछ आप सेविंग्स में पैसे दिखाइए, ये नहीं कि दो तीन चार पाँच लाख रुपए दिखा दिए, कम से कम आपने टेन लाख रुपीज़ दिखाने हैं आपने सेविंग्स में, या आपके पास एफ डी आर्स हो तो उसमें टेन लाख रुपये दिखाइए कि आपके पास नेक्स्ट ईयर के भी फ़ी पे करने के लिए पैसे हैं। और अगर और भी एक्स्ट्रा पैसे हो तो साथ में ये भी दिखा दो कि लिविंग एक्सपेंस भी है। अगर मान लीजिए पंद्रह सोलह लाख रुपए है तो आप ये बता सकते हैं कि आपके पास नेक्स्ट ईयर का भी प्लान है कि आप जो सेकेंड ईयर का भी करेंगे, दो साल का अगर आपका डिप्लोमा है तो उसके लिए भी आपके पास प्लान्स हैं। वो फाइनेंशियल मैट्रिक्स को बोल्ड में करिएगा, वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। फाइनेंशियल मैट्रिक्स लगवाते हैं तो वो बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है, उससे काफ़ी आपकी वीज़ा प्रोबेबिलिटी हाई रहती है। उसके बाद हम बात करते हैं आपके कोर्स रेलेवेंसी की। यहाँ पर बहुत बड़ी प्रॉब्लम आ रही है कि जो स्टूडेंट्स क्या करते हैं कि कोर्स सिर्फ देखते हैं कि हाँ जी ये रेलेवेंट है तो ठीक है, ऐसे नहीं है। आज की डेट में कनाडा की एम्बेसी वो नहीं रही जो पीछे होती थी कोविड से पहले, बिफोर कोविड। आज सिनेरियो टोटली चेंज हो चुका है। अब कनाडा की जो फाइलिंग है वो प्रोसेसिंग है, वो आपको फाइलिंग स्ट्रॉन्ग करनी पड़ेगी, क्योंकि जो आपके वीज़ा ऑफिसर्स हैं वो बहुत थारोली हर चीज़ को रिसर्च कर रहे हैं। वो देख रहे हैं कि progression of study, progression of studies का मतलब है कि जो आपने यहाँ पर मॉड्यूल्स पढ़े हैं उसका एडवांस वर्जन आप अगर करने जा रहे हो, अगर आपके वही मॉड्यूल रिपीट हो रहे हैं तो वो आपको वीज़ा ग्रांट नहीं करेंगे। ये स्टूडेंट्स ध्यान रखिएगा। अगर आपसे फर्स्ट टाइम गलती भी हो गई है तो सेकंड टाइम आप अपना रेलेवेंट कोर्स लेके उसके बारे में लिख सकते हैं कि फर्स्ट टाइम मेरे को इतनी रिसर्च नहीं थी, तो सेकंड टाइम मैंने डिस्कस किया अपने मेंटर से, अपने पेरेंट्स से, तो अब मैं प्रॉपरली गाइडेंस के बाद ही अब ये वाला कोर्स ले रही हूँ या ले रहा हूँ, तो उसमें आपकी वीज़ा प्रोबेबिलिटी रहती है। हालांकि मैं ये चीज़ बिल्कुल अवॉइड करता हूँ, कहता हूँ कि बिल्कुल नहीं करनी चाहिए कि आपने एक बार एक एजेंट से फाइल लगाई, दूसरे दूसरे एजेंट के पास वो दूसरा कोर्स दे रहा है, ऐसे बिल्कुल मत कीजिए। अगर आपका फर्स्ट टाइम ही रेलेवेंट कोर्स है तो उसी से रेलेवेंट ही आपने, अगर वो कोर्स रेलेवेंट है तो उसी की एस ओ पी स्ट्रॉन्ग लगा के दोबारा से फिर एक बार फाइल लगाइए, उसमें फिर आपको कोर्स चेंज करने की मैं सलाह नहीं देता। और एक जो सबसे ज़्यादा आता है लो एकेडमिक्स में, लो एकेडमिक्स में आता है कि अगर आपके मान लीजिए किसी सब्जेक्ट पर्टिकुलर में फिफ्टी से नीचे स्कोर है तो आप उसी से रिलेटेड अगर आप कोर्स ले रहे हैं तो वो बहुत बड़ी गलती हो जाती है। हमेशा ट्राई कीजिए जिस सब्जेक्ट में आपके मार्क्स ज़्यादा उसी से रेलेवेंट आप कोर्स लीजिए, तो आपकी जो वीज़ा प्रोबेबिलिटी है वो हाई रहेगी। और उसके बाद एक गोल्डन टिप देने जा रहा हूँ आज, क्योंकि जब से इन्होंने ऑटोमेशन लगाई हुई है, शिनुक सॉफ्टवेयर की यूज़ कर रहे हैं, तो अब जो एम्बेसी है उसके पास प्लेजरिज्म का भी ऑप्शंस हैं। वो जब आप एसओपी बनाते हैं तो उसकी वो उसको डाल देते हैं सॉफ्टवेयर में, तो वहाँ पर आ जाता है कि ये वाला रेडीमेड कंटेंट इतना यहाँ से उठाया गया है, बाकी आपने लिखा है। तो इसलिए एसओपी में स्पेशल कहता हूँ स्टूडेंट्स को कि अपनी जो एसओपी है वो पर्टिकुलर होनी चाहिए, वो ये नहीं कॉपी पेस्ट वाला काम बिल्कुल मत कीजिए, वो करके आप अपने Visa को रिस्क में डाल रहे हैं। तो वो मैं बिल्कुल स्टूडेंट्स को एडवाइस करता हूँ, अगर पिछली बार आपकी एसओपी गलती से लगी हुई है तो उसको दोबारा से इम्प्रूव कर लीजिए ताकि आपका जो Visa सक्सेस है इस बार बेटर हो सके। उसके बाद जो अदर रीज़न रहते हैं कि आप वो कहते हैं कि अपने आपके जो टाइज़ हैं वो अपनी होम कंट्रीज़ के साथ मजबूत नहीं है, तो उसके लिए भी मैं आपको स्पेशल बताता हूँ, जब भी आप अपनी एसओपी लिखिए तो उसमें एक पैरा इसका ज़रूर डालिए या कहीं भी किसी पैरा में इसको साथ में ऐड कीजिए कि आप अपने हमेशा पेरेंट्स की गाइडेंस में रहे हैं और आप उनके बिना नहीं रह सकते, इसलिए आप डिप्लोमा करने के बाद अपनी होम कंट्री आएंगे क्योंकि आप अपने पेरेंट्स को लेट एज में हेल्प करेंगे। तो ये वाला पैरा बहुत इंपॉर्टेंट है। हालांकि अगर कोई भी स्टूडेंट एसओपी के हमारे से हेल्प लेना चाहता है तो हमारे 62920 62920 पे कॉल कर सकते हैं। आप अपनी एसओपी हमें सेंड कर सकते हैं, हम चेक करके आपको बता देंगे कि आपको ये वाली चीज़ करनी है या नहीं। बट उसके लिए आपको कम से कम 48 टू 72 आवर्स का हमें टाइम देना पड़ेगा। अगर आप कहेंगे अभी भेज के अभी बता दो तो दैट इज़ नॉट पॉसिबल, क्योंकि हमारा जो अपना रेगुलर काम है वो भी करना होता है, उसके बाद भी हम आपको हेल्प आउट करेंगे आपकी एसओपी में। तो इसलिए बेटर है जिन स्टूडेंट्स के ने फ़ीस जमा करा दी वो अभी से अपनी एसओपी बना के हमारे से चेक करवा सकते हैं, या अगर आपके कंसल्टेंट ने भी आपको एसओपी दी है बना के तो आप एक बार हमारे से ज़रूर चेक करा लें, हम उसका कोई भी चार्ज नहीं लेते और आपकी हम हेल्प आउट भी करेंगे। और कई स्टूडेंट्स ऐसे भी हैं जिन्होंने हमारे से खाली एसओपी बना के भी हमने उनको हेल्प की और उनके वीज़ास भी आए हैं। और उसके बाद कुछ और रीज़न्स रहते हैं आपके Visa रिफ्यूज़ल्स के। उसका कारण होता है कि मान लीजिए अगर आपका प्रोफाइल वीक है, जिसमें मान लीजिए आप गैप है, गैप में आप एविडेंसेस प्रॉपरली नहीं देते हैं, आप सिर्फ एक एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट लगा देते हैं, दैट इज़ नॉट सफिशेंट. अगर आपका गैप है तो मान लीजिए 2 से 3 साल या 3 से 4 साल का गैप है, आप पहले अपनी appointment letter, offer letter, appointment letter, appointment letter में आप जॉब ड्यूटीज डिस्क्राइब कीजिएगा जो कि रेलेवेंट होनी चाहिए जो आप कोर्स करने जा रहे हैं। और उसके बाद आप अपनी अगर सैलरी अकाउंट में आ रही तो पूरी अकाउंट स्टेटमेंट लगाइए, आप अपनी सैलरी स्लिप्स लगाइए। उसके बाद एवरी ईयर आप अप्रेजल लेटर एक एक लगवाइए, लास्ट में आप एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट लगाइए। और सबसे इम्पोर्टेंट जो बात है, जो आपने पहले स्टडी की हुई है, जो आप कोर्स आगे करने जा रहे हैं, बीच का अगर गैप है तो उसमें एक्सपीरियंस वो होना चाहिए जो दोनों में एक ब्रिज का ब्रिज का काम करे, ताकि वो दोनों की रेलेवेंसी बना सके। अगर आप इसके लिए हमारी सर्विसेज लेना चाहते हैं तो आप bells Overseas से भी अपनी फाइलिंग करवा सकते हैं। और आप ये वाली जो फाइलिंग है पूरे ऑल ओवर इंडिया कहीं से भी करा सकते हैं, क्योंकि हमारा जो प्रोसेस है सारा ऑनलाइन रहता है, तो आपको पूरा ट्रांसपेरेंट तरीके से सारी हम सर्विसेज दे पाएंगे। इसके अलावा और भी बहुत सारे रीजंस हैं। अगर आपका फिर भी आ, सबसे पहले मैं ये स्टूडेंट्स को गाइड करना चाहता हूँ कि आप अपने केप्स नोट ज़रूर अप्लाई कीजिए। देखिए, एक आपके पास ऑप्शन है रिकंसिडरेशन की। जैसे आपकी Refusal आती है तो आप उसको रिकंसिडरेशन में डाल सकते हैं कि उसको रिकंसिडर किया जाए। और अगर आपको लगता है कि आपका प्रोफाइल, कोर्स और सारी चीज़ें रेलेवेंट ठीक है तो, तो आप रिकंसिडर में डाल सकते हैं। अदरवाइज़ मैं सजेस्ट करता हूँ पहले आप अपने केप्स नोट अप्लाई कीजिए, केप्स नोट आने दीजिए, नेक्स्ट इनटेक में दोबारा फाइल कर दीजिए डेफर, और उसके बाद अपनी प्रॉपरली एसओपी बना के अच्छे तरह से दोबारा से अप्लाई कीजिए, ताकि आप अगर आपका मान लो कोई केप्स नोट में रीज़न आता है कि फाइनेंशियल नहीं है, एसओपी वीक है, या आपका कोई भी और एबीसीडी रीज़न होता है, उसको दूर करने की कोशिश करके उसके बाद अपनी फ़ाइल लगाइए। कुछ लोग क्या करते हैं कि पहले लगी है फ़ाइल, कंसल्टेंट भी थोड़ा फोर्स करते हैं कि दोबारा उसी प्रोफाइल पे लगा दो, वहाँ थोड़ी सी मिस्टेक रहती है। आप एक बार केप्स देख के, क्योंकि वो अल्टीमेटली जो सेकंड Refusal है वो आपकी लगनी है। कंसल्टेंट को तो ये है कि अगर मान लो अगर उसने दस केसों में लगाया, उसका तीन चार पाँच का Visa दोबारा आ गया तो ठीक है, बट आपका केस तो आपका ही है ना, वो तो आपका तो इंडिविजुअल केस है। तो आपको कोशिश ये करनी चाहिए कि आप अपना केस पहले केप्स अप्लाई करके उसके रीजंस फाइंड आउट करके उसके बाद अप्लाई करें, या आप किसी एक्सपीरियंस कंसल्टेंट से एक दो से कंसल्ट भी कर सकते हैं। जैसे मेरे से भी काफ़ी स्टूडेंट्स कंसल्ट करते हैं। Jalandhar के ही एक बहुत बड़ी फर्म है, उसकी बहुत सारी रिफ्यूज़ल्स आती है, तो रोज़ के एवरेज दो तीन स्टूडेंट्स मेरे से कंसल्ट करते हैं इस बारे में। तो वो आप कंसल्टेशन फ्री है, वो आप ले सकते हैं, और उस कंसल्टेशन के बाद आप अपना डिसीजन लीजिए, क्योंकि कई बार तो हमें फ़ाइल देख के पता चल जाता है कि ये इस कारण ही रिफ्यूज़ है। तो फिर भी मैं ये ज़रूर कहता हूँ कि केप्स नोट्स अप्लाई कीजिए। केप्स का ये रीज़न रहता है कि जो Visa ऑफिसर है वो अपनी लास्ट में फाइंडिंग देता है कि मैं इसको क्यों रिफ्यूज़ कर रहा हूँ, उसको कौन कौन सी चीज़ों पर डाउट होता है। तो कई बार हम ऐसी भी चीज़ें आई हैं केप्स में जो कि हमें लग रहा है कि वो लिखता लो अकेडमिक, जबकि उसके बच्चे के अकेडमिक्स अच्छे होते हैं, तो वो वहाँ पर हम लिख सकते हैं दोबारा एसओपी में कि हमने केप्स अप्लाई किए थे, इस रीज़न से किया था, जबकि ये बात ठीक नहीं है। उसका हमारे ऑलरेडी जो एकेडमिक्स हैं अच्छे हैं, या कोई भी एबीसीडी अगर कोई और भी रीज़न बताते हैं उसके भी हम उसमें प्रॉपर एक्सप्लेनेशन देके आपके द्वारा फाइल लगा के Visa ले सकते हैं। तो फिर भी अगर आपका कोई भी कमेंट है study visa को लेके, चाहे Canada, Australia, USA, UK, तो आप नीचे हमें कमेंट कर सकते हैं, हम हर कमेंट का आपको रिप्लाई देंगे, या आप हमारे हेल्पलाइन नंबर 62920-62920 पर कॉल कर सकते हैं। Thanks for watching.
Business or call us for visa services. Follow us on our social handles for offers and new updates.